प्राइम डिबेट विच तो अड़ा स्वागत है असी उत्री अम्रीका विच ग्लोबल पंजाब आते यूरोप विच संगत टेलिवीजिन दे दर्शका अधावी स्वागत कर देयां अम्रीका विच पार्ती डिप्लोमेट देवयाईनी खोबरागड़े दी ग्रिफतारी विवादा स्वाब बनी है देवयाईनी नू हतकड़ी लगाई गई उस दी जामा तलाशी कीती गई आते उसनू नशेडिया नाल हवालात विच बंद कीता गया देवयाईनी हुते विजा फ्राड अते नौकरानी दे सोशन दे इलजाम लगाए गई ने पारत सरकार ने इस मामले विच सक्त इतराज कीता है हुन एहम सवाल है कि पारती डिप्लोमेट नाल कीते गई इस विवहार नू अमरीका दे पाक्तों के में समझा जाए पारत दे सफारती अमले दी जामा तलाशी अते उननाल बद सलू की दिया कई कट नामा पिछले साला दोरान खबरान या सुर्खियां बढ़ियाने इस सारियां खबरान अमरीका या यूर्पी मुलका विचों आन्याने पारत दे साबका राष्टपती अब्दुल्कुलाम अते पारती सफीर मीरा शंकर दी जामा तलाशी अमरीका अते पारत विच विवादा सबाब बढ़ी सी सिफार्ती रिष्टियां बाबत 1908 दी वियाना कन्वेंचन तहत सिफार्ती अमले नू मेजबान मुलक दे कनून विच छोटा हासल लें सिफार्ती समान अते सिफार्ती हर कारया नू भी तलाशी तो शोटे सिफार्थी अमले दे कर दे जिया नू भी सिफार्थी छोटा मिर्दियाने इना कनूना दे हुंदे हुए पार्थी डिप्लोमेट दे ब्याइनी खोबरागड़े दी ग्रिफतारी कई सवाल खड़े कर दी है देवाइनी नू गृफतार करके उस दे हतकडी लगाई गई आते उस सैलविच बंद रख्या गया जिते नश्यां दे आदी बंदिया नू रख्या गया है देवाइनी उते वीजा फ्राड आते नौकरानी दे सोशन दे इलजाम लगाई गया है पारत वल्लों इस कारवाई दा सक्त नोटिस लिया गयाए पास अते दरामत पास रद कर देते गएने दिली पोलिस नो अमरीकी सफारत खाने दे बाहर लगे नाके हटाउन लई कहा गयाए सफारती सरोतां दे हवाले नग केहा गया है कि जे अमरीका विच पारति हैं या सफारती छोटा सीमत ने तपारत विच भी अजिहा ही हुएγα इना हलात वेचे सोचना मनदा है कि दोमा मुलकां वेच कोई तना चल रहा है जा अमरीका सफारती सलीके दा सतकार करना जरूरी नहीं समझदा पारत दी जवाबी कारवाई ने इस मामले दी संजीदगी नो उगाड देता है कि पारत दी इस कारवाई दा कारण जहीं कटना मादा वार वार होना है कि देव्याईनी खोबरा गड़े वाली कटना पहली आना नो उन्चादा वड़ी है कि पारत इस कारवाई रहीं अमरीका नो कोई होर सुनेहा दे रहा है इस सारी चर्चा विचों देवयाई नी दी नौकरानी गैर हाजर के हूँ है इना सारे मसले होते चर्चा करन ली साडेनाल सूडियो विच हाजर ने इंदरजीत सिंग चड़ा जो साबका सफीर ने परफेसर बी-स कुमन जो समाज शाष्ट्री ने अजे पारदवाज जो सीनि मैं कमेंट करांगा मैं पहले दर्शकान ली एक क्लिरिफाइ कर दे हूँ कि थो अडिनर की हो ऐसी हो अच्छा वह इस्वाँ है कि आज तक्रीबं तीस साल पहले मैंनों जाना पर आ अमेरिका बड़े शॉर्ट नोटिस थे एल के जहार प्राइमिनिस्टर स्पेशल इन्वा क्लिर जान नहीं देता और अलग कमरेज लागा है स्वाल करन वास्ते जी वज़ाए दसी गई कि तो अड़ा जड़ा वीजा है वह ट्रांजिट वीजा है तुसी आपने इंडिसंबर केशन कार्ड इज लिख्या है कि तुसी बिजनेस वास्ते आयो यह बिजनेस वीजा नह मुश्किल यह हो गई सी कि बिचारे जहासा जीड़े प्राइम स्पेशल इन्वाइशन ओ बैठे इमिग्रेशन वीज इंतजार करने कि मैं मैंने क्लिरंस मिले तो तुछ चलन एंबेसी ते किसे बंदे नो अंदर आन दी अजादे नहीं देती कि तो जो मैं वापस आके मिन क्लिकेशन तक नहीं आ सकते लेकिन मिनिस्ट्री ने कोई स्टेप नहीं लेया कमजोरी दिखाई जी होन पहली वरी ओ दिखा रहे ने कि असी कमजोर नहीं है जे तो अगर साड़े नाल बस लुकी होएगी तो हमनों इस वा कामियाज़ा पुग्दटना पाएगा मैसेज पे सीने सीने एक्स प्रेजडेंट नो थे एक्स अमबैस्टर नो बाड़ी सर्च किती गई हो कही जगा इस तरह दी वारदाता होई है ने लेकिन इस वरी जो कुछ किता है बहुत बहुत ही गलत सी जड़ा हथकड़ी लगाके खजल किता है गया सारे बच्चां दे सामने और ज दोबसना चांदा एक तरह है कि डिप्लिमेटिक इम्यूनिटी ओ कहने ने जी गई सिर्फ यह नहीं कमा वास्ते है जड़े ओफिशल जूटी से कर रहे ने अए उन एह फैसला करना मुश्चल है कि ए जड़ा वीसा वास्ति ज्ड़ा इस ने अप्लाई किता है ओऊ उस जड विज़ा उन्हयां है एप्लाइ केता ऐ docs उपिशायल कम कमीज़ए लेकिन उन्हों टा ऐ कहना वाजब है कि एए अगर तुसी भशख करो लेकिन साड़े लाउ ह luglas कर dif करो अगर कर रहें लेकिन उस नो कोई हाक नि बन्दा कि इसनु अरेस्ट किता जाये क्यूंकि डिपBayaks कोशिक किती जाए और कई तरीके उन्देने कोई का दे डिप्लोमेटिक इमुनिटी विड्राव भी कर लें देने वेव भी कर लें देने और तरीके हो सकते नहीं लेकिन इस तरह उन्हों अरेस्ट करके खजल करना यह बिल्कुल गलती सी यह ते गल होगी रेसी प्रॉसिटी कर्ट सी नहीं कर्ट सी नहीं एक्स्टेंड की ती गई और रेसी प्रॉसिट दे बारे में थे हैं कि अदे अद्रा देने यह जान दे इनना सारहां प्हनुआते समय विचा आज कि जड़े ता उनना दे अमला साधे मुल्क देविच हैगा, वो दा जदों अपने मेहमाना नू रहना जानता है, तो जहाज तक जानता है, तो साधे नू उते उस हसाब नाल नहीं, मेजवान नहीं एक्स्टैंड कर दे, जवें असी कर दे कि इसे बितकरेदी कड़ी दे विच नहीं देखे जावे कि अमरीका अपने अपने अपनों बड़े परादेता और देते पेश कर दे कैसी जो मर्ची करिए तुसी एद्धा ही करोंगे, एदे विच पहलो जड़ा चड़ा साथ हिंट कर रहे सेगे, एक ना वियाना कंवेंशन कंवेंशन और कंवेंशन से आर्टिकल 41 सेक्शन 123 है, ओ क्लियर लिए कहना है भी जिननाचे कोई ग्रेव क्राइम ना होए, ते ओ क्राइम दे लए जे किसीन औरेस्ट करना है ता कंपिटेंट अथार्टी तो सेंक्शन ना होए, ता एद्धा अमल के हाई वीजिबिल्टी इस नो तो से अर्यस्ट नहीं कर सकते हैं, एक ता सहनो उस चीज ते जोर देना चाहिए है, क्योंकि ओ जीड़ी कन्वेंशन और और इक्वैलिटी दा प्रिंसिपल है, चाहे ओ अमेरिकन डिप्लोमेट है जहां इंडियन डिप्लोमेट अमेरिका चाह गया, दूसरा है भी जड़ा इशू है गया ओह भी ओस लड़की नूँ वेजिस उन्यानी देंगे जिन्यान की प्रामिस सीगा हून जड़े उत्वन दे लेवर लॉज ने अमेरिका दे ओच सनू देखना है पहे गया भी कि ये ग्रेव क्राइम है जा नहीं है जिद्दा के चड़ा सब कह रहे है पहे जानों डिप्लोमेट्स नो ओथे डिमेस्टिक हेल्प दी लोड है गी है ते कई वरी डिमेस्टिक हेल्प हो थे इसली उन्हा कंट्री ज नहीं मिल दी ओधी कंपेटिबिल्टी दा भी प्रालम है गया दूसरा सनू ए देखना चीज़ है भी कि एहे ऐस पर लेवर कि अपिटेंट जुडिशल अथारिटी तो ओधी संक्शन लेनी जरूरी है फिर तुसी उन्हों औरेस्ट कर साथ है ते पहला पैना उन्हों तुसी वैसे इन्फॉर्म कर साथ है या आए दा वालेशन अपर्चनिटी उन्हों देने चाहे दी सी टू एक्स्प्लेन हर पोज अन्देख्या करके इस सारा कुस होया है गया मिन्हों लगदेवी दुना तिरानू एकल लेवल ते ट्रीटमेंट होना चीदेए इरिस्पेक्टिव ओ इंडियन अमबैसी है जा यूएस अमबैसी है जी अजे जी दो मामले पिछले साल लांदेड़े है पाकिस्तान दे इपिए जन्सी दे बंदेने जा सफारत खाने दे बंदेने दूजा मामला है गा है इंडुस्तान दे बिच्छों जिस तरीके ना इटली बाड़े बंदेया नूं वाले बापस लेके ते ओहो बाई हुक और कुरुक अपने बंदेयां दी राखी के ते भी जाके करते ने त थानेदार जा हुंदा है, self-proclaimed, थानेदार, थानेदार की किसे हालत देविच गुंडा हुई जानदा, मतलब उन्हें, जो अधे मन चाह रहे हैं, उन्हें वो करना है, regardless of the consequences, उन्हों ऐस चीज़ी कोई dignity रखन दी कोई necessity नहीं समझ देविए, इसी किसे चीज़ी एक मर्यादा रखिए, उन्हों दी dignity रखिए, या उन्हों कोई quorum हैगा, उन्हों observe करिए, he has to behave like a ruffian, जिन्हों गाने बुरिश जह behavior हुंदा है, इदे पिछे जड़ा incident on America चुए है, इदे पिछे key provocation है, जिसना मेर पार पार पॉइंट आउट का रहे हुं, जे उन्हों एक deal करन्दा तरीका हैगा, उन्हों कोई murder नहीं करता, उन्हें कोई डाका नहीं मारया, उन्हें एक human rights of violation कीती है, तो there is a way to deal with it, it does not mean कि तुसी होदी frisking करो, तुसी उन्हों humiliate करो, as a female humiliate करो, ते उन्हों एक criminal, जिसन जे ना लोनु कन्फाइन करो, I mean if she has violated human rights somewhere, तो there is a way to deal with it, there is, I mean she is not a murderer, she is not a smuggler, she is not a security, national security threat or something like that, ते मैनु इस गल्त की तसलिह है कि इंडिया ने बड़ा strongly react कीता है, नमली सानु आदत हुन दी है कि आशी चीजनु अचेप्ट का लननननननननननननननननननननननननननननननननन अगले दा behavior justify करते हैं, but in this case एक बड़ी खुशी कहलो, एक तसलिहा लेगाला है, इंडिया ने बड़ा strongly overt कीता है, national leaders ने उननननननननननननननन एक unity दिखाई है, जे राहुल ने ते सोनिया जी ने किया कि मैं नहीं मिलांगी वस delegation नू ओधरो opposition प्राइम निस्ट्र कैंडेट मोदी उनने भी किया कि मैं भी नहीं मिलागा जी तो लगदा है कि नेशन हैस रियक्टिड टोगेदर वेरी स्ट्रॉंग ली चड़ा साब जड़ी इस वार पारत ने जवाबी कारवाई की ती है इस जड़े साड़े बिदेश सकतर ने उनना दी काफी एहम पूमका लग दिया हाँ जड़ूर इस सेच कोई शक नहीं है इस गल्दा जवाब दें तो पहले मैं एक छोटा ज़ा कमेंट करना चाहाँगा जो गुमन साब ने किया है कि असी देखिए कि वियना कंवेंशने तले कितना सीरियस क्राइम है उस तो अर्लियर स्वाल है कि इम्यूनिटी है कि नह मैंनों ओ अरेस्ट नहीं कर सकते मेरी सरकार नों कहाँगे कि देखो इसने एक कराइम किता है उन इसनों किस ता हैंडल किता जाए और सानू चॉइस दिता जानदा है कि या दे तुसी डिप्लोमेटिक इम्यूनिटी वेव करो तो इनको चलो जी प्रोसेग्यूट कर लो या जासी उननार वादा करिए कि अपने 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 प्लियाद विच कारवई करांगे अच्छा हाँ एजड़ा सवाल तुसी पुछा है ज़रूर है कि सुजाता सिंग फॉर्ण सेक्र्टी जब दी बनी है उसने कोशिश कीती है कि साड़ी जड़े फॉर्ण सर्विस आफिस और कॉंसल जनर दे खिलाफी केस चल रहे है इसी उसना की फैसला है मैंनों पता नहीं इस उनों वो साड़े जड़े डिप्लमेट्स ने वो अपने बॉसस नों कह रहे हैं कि आसी करिये की तुसी सानू उत्थे पेज देओ सानू कहन देओ कि तुसी नोकर रखो सानू कहन द यूएस लॉज दे तर्ले5,000 आप और6,000 फै रोज दीना पर फैर यं जलत है न, कि तुसी कोई यूळ दार नहीं उननिसलाउं प्लौट करो घलत है। उस लॉज दे अनदर प्रफेसर इन्हों जो जिस्तरी के ति वाइलेशन लगा तरूरी सी ही इम्मुनिटी नों वाइलेट करके साथे डिप्लोमेट्स नों परिशान किता जा रहा है। वो दी कंटिनूटी दे विच देखते हूं जा कोई डिपार्चर था उन्हों दुखाई दना है थे। यह पहले थे है उस दे विच सिर्फ इंडिन डिप्लोमेट्स नाल ने आड़ बाकी कंटिन आड़ भी एदा हुए जिटे भी लेबर लाज था जिनोने इन्फोर्समेंट करने कुछ यह और अनवन केसे लाज था मसला सिर्फ पार्टियां ने मामलेज बाकी कंटिन डिप्लोम मैंने के किंक्लूशन ते पहुंचिया है एक किंक्लूशन नहीं हो साथ भी ओ पर वीजने विड्रा कर दे चाहिए हाउसकीपिंग जड़ी अब्रॉड है पी जड़ा इंडिया चु लेकर जन दे है एक आल्टरेटर वीजने विड्रा कर लो तांकि ओधी वाइलेशन होवी न जी ओ पर वीजने विड्राव का दे है तो दी जगह ते जड़े अथे डिप्लोमेट्स हैगे उन्हानों लोकल लेबर इंप्रॉय करने कंपंसेशन देता जावे जिनना उन्हानों दे माले के जो एक्चुल बांदा है जो एधिंक चड़ा साब भी माले के मिनने अगरी करन जावे तीसरा में लगदा है जे अपा प्रभीजने बिड्राव नहीं करना है क्योंकि परेदियां अपनियां काम्टिकेशन जो गया है जे बिड्राव नहीं कर रहे सी ता जीड़ा इंडियन वरकर नों हायर कर रहा है माले के डिप्लोमेट्स ओ दी जेलरी जा वेजस ने बेंक दे विचे ट्रांसपर कीता जावे तांके ओधी जड़ी जड़ी अकॉंटेबिलिटी है ओफो ट्रांसपेरेंसी हो बनी रहे है ओच एक फुटनोट इथे हैं कि जड़ा उत्थों दा लोकल लेवर वेजस दिकाल कर दा है सेलरी दिकाल कर दा है ओधे विच चड़ा स करेक्ट कर सकते हैं यह दे विच डिप्लोमेट शायदाना अक्मोडेशन भी दिन दे हैं नाल फूड भी दिन दे हैं वह सारा कुस डिड़क्ट करके फिर ओधे लेवर लास नो इंटर्प्रेट कीता जावे अकॉर्डिंगली फिर इस नो देखना है नाके इमिडेटी वी मिनिमम वेज़ता है इस करके भी कर टाए भी इकाममोडेशन मिल रही है इस करके भी जेता भी मील परवाइट कर रहे है यह दंए अपर वेजन ने ताह जिनियां वेजिस ओप्लापय प्लस एड़ करके फेर इन्टर्प्रेशन जाहिए मैं इतने क्यों होंगा कि इसने कई तरीके ने बेसिक पॉइंट यह है कि असी इस सिचुएशन नू पर्पिचुएट नहीं कर सकते कि साड़े डिप्लमेट्स उते नौकर इंप्लॉई कर देने और अपनी ड्यूटी नू परफॉर्म करने और सिक कर देने उन्हानू जरूरी नहीं होना चाहिए है कि लेबल लास नू फ्लाउट करने अंदर रहना चाहिए है कई तरीके में उसनो करने यह कुछ स्टेफ्स रिसेंट्ल जूरेफा गूंसाह शुकर ने और बहुत सारी तरीके ने या द्म्द्रूर या में तो भी आ सकते हैं ने तो अधे किसे खास मेक में दे जड़े उसे स्किल बड़े बंदे ने उननों हंदोस्तान दी गौशन क्यों नहीं पांट कर सकती जमें बाकी रिक्राइट्स नो एक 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 उप्शन यह लेकिन फिस प्राब्लम यह हो जाना है कि कर्दे विच जड़ सकता है निकालना जूरी है और कुछ स्टेफ से जैसा गुर्मन साने दसे ने हो इनिशेटिव होए ने लेकिन उननों इंप्लिमेंट करने थरफ टाइम लगेगा जी अजे पार्दवाजी दो मसले ने एक ता जड़ा एक गाल कर रहे ने दूजा है कि दूजा मुल्क ने सा बदिया टांगना काम कर सकान। कि दूजा है कि law of the land पावे पाकिस्तान है पावे चैनेडा है पावे ऐस्ट्रेलिया है पावे अमेरिका है ठीक है ने ते ओज़ डिपलोमेटिक इम्मुनिटी किनी है ओ मैंनुख है रहा है, I am not an expert on it, so I don't know. But whatever it be, whatever it be, officer should remain in the limits of the protocol as well as law of the land. That is what. कि अमेरिका ने एनना strong reaction जड़ा देता है, एक क्यों देता है, इस हड़े ली चिंता दा विशे है, एस हड़े ली discussion दा विशे है. मुझता मैं जिसना पहला किया सी गा, ए अमेरिका दा बूरिश बहेवियर, on the face of it, जो मैंनु लगदा है गा, ए बूरिश बहेवियर है, इवन विशे वाइले इसना विशे वाइलेशन कर रहा है, इननु रेक्टिफाइ करो, otherwise she faces this kind of action. मैंनु लगदा है, इस तरह diplomatic relations दे विच, एननी कड़तन नहीं सी आनी, जे अमेरिका थोड़ा जा गंभीरता ना, थोड़ा जा gracefully डील करदा, तो उनु क्रिमिनल दी तरह ना डील करदा, इसमें एक और उधान देहांगा, जो कुछ इनना ने किया इस दे बारेज, कही वार जिसना मैं एक example देहां कि duty free entitlement हों दी है, तुसी हर एक चीज डूटी free मंगा सकते हो, उस दे तहित, उस दा misuse होंदा कही जगा, उस दा ambassador दे knowledge विच नहीं होंदा, उस दा तरीका की है, ambassador दो कहा जाए कि देखो जी तोड़ा यह misuse हो रहा है, तोड़ा जड़ा जुनियर डि मैंनों किया गया कि देखो जी उन्हें जाके arrest नहीं किता है उन्हें ने, देखो जी मैंनों लगदा है कि यह ज़्यादा misuse हो रहा है, इस दो जड़ा चेक करो, ठीक है, मैं steps line हो, चेक हो गया, इस तरह जिस दा इना ने किया, ambassador, यह government to government level दे लेना चाहिए और इस दी solution करने चेक दे इस दे कोई शक नहीं है, कि असी नहीं कह सकते कि असी तो अड़ा law नहीं observe करा है, you can never say that, ओ ठीक है, पर जेड़ी जिस तरह के ना ग्रिफतारी होई, हत्कडी लगदी, it is more than, जेड़ा उन्हें बाइलेशन कीती है, एनों तुसी दूमा मुलकाने रिष्टे विच क कोई कमेंट मान दे हैं इस का लों की भी मलब, अमेरिका ने को मैसेज दता है, थोड़ा बहुत इसी स्ट्रेंट होएगा, लेकिन उस दा ओवरॉल इंपेक्ट खास ज्यादा होना वाला नहीं है, ठीक है, साड़ी डिप्लोमेट्स तो काफी गुस्सा है, तो उस गुस्सा जाएज है, तो उस दा उसी इजार कर रहे हैं, लेकिन इस जड़ा ओरॉल जड़ी स्ट्रेटिजिक पार्टनर्शिप है, साड़ी होते हैं, तो खास मेरे साड़ी रहे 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 हैं कि अमेरिका ने एकसीडिंग ली एकसेसिल स्टेप क्यों है, कि ओ इंडो पार्क इंडो यूएस रिलेशन्स दी कोई वोदे चों कोई निकल दा है, मतलब कोई तंतू निकल दा होते हैं, एक एहम सवाल रहेगा, हो सकदा उनवाले दिनाज कोई होर किसे किसम दी गाल साड़े साड़े हैं, हो सकदा हो ने सोचे नहों परपोर्शन, अमेरिका तो ऐनी आश मैं भी ज्यादा इसनों मोटिफ एट्रिब्यूट नहीं करांगा, यह ते नहीं के उनने किया कि साड़े सा तालोकात ठीक नहीं ते तुछी लगाओ, यह ते लोकल लेवल ते होया है, जड़ा अप्रीद भरा रहा है, वह काफी तेज आग्मी उसने पहले भी उसनों प्रो करांगे, क्यों मेरे ख्याल नहीं के ओ इस चीज नों अमेरिकन वी चांगे, कि ए इंसिडेंट जिड़ा है, साड़े तालोकाते किसी किसम दा इंपेक्ट होगी, तुसी सारे आजली चार्चा शामिल होए, थाड़ा बहुत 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 तानवाओ, सोवित जुनियन दे अमरीकाओं ते की असर होएगा, एता और वाड़े दिना विच ही पता लगेगा, पर पार्थ सरकार नों अपने सफार्ती अमलेदियां मुश्कलां दा फौरी त्यान करना चाहिदा है, इस पक्तों किसे फैसला कुन पहल कदमी दी उमीद इस वार कीती जा सकती है, नमस्का आंगे यूट्यूब ते, सानू फॉलो करो ट्विटर ते, खबरानाल जुडे दहो दिन राद